नमस्ते दोस्तों, आज मैं बनाने जा रही हूँ फटे दूध से रेसिपी। अक्सर दूध फट जाता है, हम टाइम पे नहीं उसको गर्म कर पाते हैं या ख़राब होता है, तो दूध फट गया उसको मैंने अच्छे से निचोड़ लिया है। उसके बाद यहाँ पर मैंने गाजर ली हुई है और शिमला मिर्च ली हुई है, प्याज लिया हुआ है और आलू को उबाल लिया है। जितना पनीर है उतना ही आलू डालेंगे यहाँ पे, और बारीक कटी हुई ये सब्जियाँ डाली हैं। आलू को ग्रेट कर लिया है उबालने के बाद, और ये एक एक दो दो चम्मच मैंने यहाँ पे सब्जियाँ डाली हुई हैं बारीक कटी हुई। फिर मैंने यहाँ पे 2 हरी मिर्च डाली हुई हैं, चाट मसाला डाला है, धनिया पाउडर डाला है, रेड चिली पाउडर, गरम मसाला डाला है, अमचूर पाउडर है, नमक स्वाद के अनुसार। और अब मैं सारी चीज़ों को अच्छी तरह से मिक्स कर लूँगी। हरी धनिया भी डाली हुई है। सारी चीज़ों को अच्छी तरह से मिला के एक डोसा बना लेंगे। उसके बाद मैंने यहाँ पे हाथ में थोड़ा सा ऑयल लगाया हुआ है और इसको कटलेट की शेप देंगे। एक इसके कटलेट बनाएंगे। शेप आप अपने हिसाब से दीजिए। मैंने इस तरह से इसको लंबा लंबा रोल बनाया हुआ है। और उसके बाद मैंने यहाँ पे तेल गरम करने के लिए चढ़ा दिया हुआ है। उससे पहले मैं यहाँ पे एक मैदा और अरारोट मिला के एक घोल बना रही हूँ। तो इसमें हम इसको डिप करेंगे जो मैंने यहाँ पे रोल बनाए हुए हैं। और यहाँ पे तेज़ गरम तेल है उसमें डालेंगे और ये एक तरफ सिकने के बाद दूसरी तरफ इसको सेकेंगे। दूध खराब हो जाता है, कभी कभी हमारा मन नहीं होता कि अब हम पनीर बनाएं, तो इस तरह से इसको निचोड़ के उसकी रेसिपी बनाएंगे ये, और बहुत बढ़िया बहुत टेस्टी बनेगी। शाम के टाइम इसको चाय के साथ खाएं, बच्चों को टिफ़िन में दें, ये बहुत बढ़िया लगेगा आपको खाने में। और बहुत एक चटपटा सा है। बारिश का मौसम हो तब तो इसका मज़ा ही आने वाला है। गरम गरम चाय बनाएं। और ये गोल्डन होने पर मैंने इसको दोनों तरफ से सेक लिया है। फिर मैं इसको टिश्यू में निकालूंगी। ये देखने में इतना सुंदर लग रहा है और बहुत crispy भी बना हुआ है। मज़ेदार सी ये रेसिपी है। तो जब भी दूध फटे तो आप इसको बनाएं। फिर मैंने इसको दोबारा से डाला हुआ है और उसको भी इसी तरह से निकाल लेंगे। फिर मैंने यहाँ पे एक चटनी बनाई हुई है धनिए वाली, बस उसके साथ मैं इसको सर्व करूँगी। मेरी वीडियो देखने के लिए thank you. Like कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए।